ओम शांति। आज 8 अक्टूबर 2023। Aaj ki Murli se हमें गुण सीखने मिलता है बालक सो मालिक का। ये बहुत ही सुंदर गुण है जो हमें किसी भी प्रकार की हलचल से मुक्त रखता है। कोई भी परिस्थिति हम पर हावी नहीं हो सकती है अगर हम इस गुण का अभ्यास करते हैं। बालक सो मालिक। बालक अर्थात बच्चे ना, परमात्मा के हम बच्चे हैं और ये सदा स्मृति में रखना, और परमात्मा के वर्षे के अधिकारी हैं मालिक। तो बालक सो मालिक, ये गुण का हमें जो अभ्यास करना है। कई बार कई संगठन में हम कार्य करते हैं, अपनी राय देते हैं, तो मालिक बन कर के राय देना, और जो संगठन में स्वीकार किया जाता है उसको बालक बन कर के स्वीकार कर लेना। तो ये गुण जो है हमें संगठन में सबके साथ मिलकर कार्य करने में बहुत मदद करता है। और आज बाबा ने जो विशेष बातें बताई है बालक सो मालिक की, तो बालक बनना, इस नशे में रहना कि हम शिव बाबा के बच्चे हैं, तो ये नशा सदा रहेगा तो हमें वो नेचुरल खुशी का अनुभव होगा, क्योंकि हम किसके बच्चे हैं? स्वयं परमात्मा के। तो नेचुरल खुशी और प्राप्ति का अनुभव हम कर पाएंगे। दूसरा कहा बाबा ने मालिक। मालिक अर्थात जो है परमात्मा ने हमें ना वर्षा दिया है, जो उस वर्षे के अधिकारी है हम, और दूसरा स्वयं के मालिक हैं हम, स्वराज्य अधिकारी। तो ये दोनों प्रकार के मालिकपन का एहसास हमारे अंदर में हो, ये स्मृति सदा हमारी बनी रहे कि मालिक, क्योंकि परमात्मा ने जो वर्षा दिया है किसी को कम या किसी को ज़्यादा नहीं दिया है, हर एक को एक जैसा, क्योंकि परमात्मा के पास तो अखुट भंडार है। अब हमारी कैपेसिटी कितनी है वो हमें डिसाइड करना है, हमें कितना उससे लेना है। उसका देने में कोई कमी नहीं है, लेकिन हम जितना लेते हैं उतनी हमें प्राप्ति होती है। इसीलिए कहा स्मृति में रखना कि हम वर्षे के अधिकारी हैं और स्वराज्य अधिकारी अर्थात अपनी कर्मेंद्रियों के मालिक। कर्मेंद्रियों का भी कभी गुलाम नहीं बनना है। कर्मेंद्रियां हमें न चलाएं, लेकिन हम उसके मालिक हैं। मालिक बन करके कर्मेंद्रियों से कार्य कराना, ये स्वराज्य अधिकारी बनना है। ये अभ्यास जो मालिकपन का है, वर्षा चाहे स्वराज्य अधिकार, ये हमें भूल जाता है। उसका कारण क्या होता है? तो बाबा ने आज उसका कारण भी बताया। उसका कारण बताया कि मन में कहीं ना कहीं व्यर्थ चलने लगता है और इसीलिए ये विस्मृति हो जाती है। बाबा ने इसीलिए हम बच्चों को अटेंशन दिलाया, बच्चे मन मना भव, क्योंकि व्यर्थ का प्रभाव, बाहर की कोई भी बात का प्रभाव सबसे पहले मन पर पड़ता है, इसलिए मन मना भव कहा। तन मना भव, धन मना भव नहीं कहा गया, लेकिन मन मना भव कहा।
बुद्धि को बुद्धि बना भव नहीं कहा गया, लेकिन मन मना भव, क्योंकि जब मन के ऊपर पहले असर पड़ता है तो बुद्धि उसका साथ देती है, और जब मन और बुद्धि एक साथ चलने लगते हैं तो फिर संस्कार बन जाते हैं। फिर छोटी-छोटी बातों में फीलिंग में आ जाते हैं, उदास हो जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं और फिर कहते हैं ये हमारे संस्कार हैं, हम ठीक हो जाएगा, थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। लेकिन ये संस्कार बना कैसे, उसको हमें ठीक करना है अटेंशन दे करके। इसीलिए बाबा ने अटेंशन दिलाया, बच्चे मन मना भव, मन में कोई व्यर्थ आने ही ना दो ना, क्योंकि व्यर्थ आएगा तो वो व्यर्थ फिर अंदर में प्रोसेस में भी आएगा और संस्कार का निर्माण होगा। इसीलिए स्वराज्य अधिकारी बने ना, अपने राजा बने, मन के राजा बने और अपने मन में कोई भी व्यर्थ चीज़ों को आने न दे। ऐसा अभ्यास करेंगे तो बालक सो मालिक बन करके हर स्वराज्य अधिकारी बन, रूलिंग और कंट्रोलिंग पावर अंदर में आ जाएंगी। जब ऐसा स्वयं पर अभ्यास करेंगे तो भविष्य के भी राजा बन जाएंगे। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।